नमस्कार, hanarirasoi यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ Immune Ice cream बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। इसके लिए मैंने लिया एक नींबू, 10-12 mint की पत्तियां, 50 ग्राम चीनी, थोड़ा सा काली मिर्च दरदरी पिसी हुई और पानी। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक भगोने में पानी डालकर चढ़ाएंगे। गर्म होने पर उसमें हम चीनी डालेंगे, उसे अच्छे से मिला देंगे चीनी मेल्ट होने तक। चीनी मेल्ट हो गई है। अब हम उसमें mint की पत्तियां डालेंगे। mint की पत्तियों को हम पानी के साथ उबालेंगे। फिर इसमें हम वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। इन दोनों को हम दो चार मिनट तक उबालेंगे ताकि mint की पत्तियां और काली मिर्च का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। इसके बाद हम एक बाउल में वन फोर्थ चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे और पानी डालकर उसे फेंटेंगे। फिर इसे हम उबलते हुए पानी में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा काला नमक डाल के मिलाएंगे। इसे बाज़ार जैसा लुक देने के लिए मैंने इसमें एक पिंच ग्रीन फूड कलर का इस्तेमाल किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो दीजिए, वरना इसके बिना भी ice cream का कलर अच्छा ही आएगा। अब इसे गैस को ऑफ करके ठंडा होने देते हैं। ठंडा हो जाने के बाद हम एक नींबू को कट करके एक बाउल में उसका रस निकाल लेंगे और अपने मिश्रण में उसे डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर एक छन्ने से इसे छान लेंगे। इसे हम ice cream मोल्ड में डाल देते हैं। ये छः ice cream बनके तैयार हुआ है। इसका तीखा खट्टा मीठा स्वाद बहुत अच्छा लगता है। इसे सात घंटे के लिए फ्रीज़र में डालकर सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। सात घंटे हो चुके हैं। इसे मैं निकाल के दिखाती हूँ। वाह, देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। इसमें मैंने नींबू, mint की पत्तियाँ, काली मिर्च का यूज किया है, जो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा है। आपको ये रेसिपी कैसे लगी comment box में लिख के हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।